हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग ठीक और स्वस्थ होंगे। तो आज हम लोग Integrals में exercise.7.9 के क्वेश्चंस का सोल्यूशन देखेंगे। पिछले video में हम लोग इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 15 तक सोल्यूशन देख चुके हैं। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 से देखते हैं। कहाँ से बच्चों? क्वेश्चन नंबर 16 से सोल्यूशन देखते हैं। I इक्वल्स टू गिवन है Integration 5, लिमिट कहाँ से कहाँ तक दिया given 1 to 2 5 x square into d x upon, यहाँ से क्या हो जाए बच्चों, x square plus four x, x square plus four x plus three, x square plus four x plus क्या गिवन है बच्चों, थ्री। तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, पहले फाइव को बाहर कर लेते हैं, five one two two x square into d x upon x square plus four x plus three. क्या हम लोग Integration इस समय कर सकते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का पावर इक्वल है, जबकि न्यूमरेटर का पावर डिनोमिनेटर से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, तभी हम लोग Integration कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इससे इसको डिवाइड करते हैं। क्या करते हैं बच्चों, डिवाइड करते हैं। X square plus four x plus three divide करते हैं इससे किसको बच्चों, एक्स स्क्वायर को। तो जब एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे तो कितना टाइम डिवीजन होगा, वन टाइम्स। कितना बच्चों, वन टाइम। तो जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यह एक्स स्क्वायर हो जाएगा plus four x plus three. क्या आ जाएगा बच्चों, plus four x plus three. अब इसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, माइनस माइनस माइनस, या और या कैंसिल हो जाएगा, ये बच जाएगा minus four x minus three, minus four x minus क्या बच जाएगा बच्चों, थ्री। यहाँ से हो जाएगा फाइव और यहाँ से क्या बचेगा बच्चों, वन टू टू, यहाँ से हो जाएगा वन और माइनस वन प्लस ए है minus four x minus three upon x square plus four x plus three. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वन तो हम लोग को ऑब्टेंड हो गया, वन टाइम्स में डिवाइड हुआ है, लेकिन अभी भी इसमें इसका डिवीजन बाकी है। अब क्या करेंगे, इन दोनों से माइनस कॉमन कर लेते हैं। क्या करते हैं बच्चों, माइनस कॉमन कर लेते हैं। तो वन टू टू यहाँ बच जाएगा वन, माइनस बाहर आ जाएगा तो फोर एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। फोर एक्स प्लस क्या आ जाएगा बच्चों, इससे भी माइनस इससे भी माइनस, दोनों से कॉमन करके यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ बच जाएगा फोर एक्स प्लस थ्री, ये बच जाएगा x square plus four x plus three into d x. क्या है बच्चों, into d x, I equals to. अब हम लोग जानते हैं इसका Integration करना है, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट एज्यूम कर लेते हैं, इसको अलग से इंटीग्रेट करते हैं आई वन एज्यूम करके। क्या बच्चों, आई वन एज्यूम करके, या I one equals to four x plus three upon x square plus four x plus three into d x. इसको अलग से इंटीग्रेट करेंगे। कैसे इंटीग्रेट करते हैं बच्चों, इसको इंटीग्रेट करने के लिए हम लोग इसको एज्यूम करते हैं four x plus three equals to a into d d x of a into d d x of x square plus four x plus three plus b.
ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अगर न्यूमरेटर में लीनियर इक्वेशन गिवन हो और डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन हो तो क्या करते हैं, फोर एक्स प्लस थ्री को एज्यूम करते हैं a d d x of denominator plus constant b. अब इसको डिफ्रेंशिएट करके ए और बी की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। किसकी बच्चों, ए और बी की वैल्यू फाइंड करते हैं, देखते हैं क्या वैल्यू ऑब्टेंड होता है। तो यहाँ से अगर इसको सॉल्व किया जाए तो फोर एक्स और प्लस थ्री इक्वल्स टू यहाँ पे क्या बच जाएगा, a into d d x of x square plus four x plus three क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, फोर एक्स का फोर हो जाएगा और यहाँ पे थ्री का जीरो हो जाएगा प्लस बी, प्लस क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। तो यहाँ से four x plus three equals to हो जाएगा two a x plus four a और प्लस बी, प्लस क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। तो अब दोनों साइड का कंपेरिजन करते हैं और देखते हैं क्या ऑब्टेंड होता है वैल्यू। एक्स का कोएफिशिएंट टू है, एक्स का कोएफिशिएंट फोर है, तो two a equals to four और यहाँ पर ए इक्वल्स टू क्या ऑब्टेंड हो जाएगा, टू, ए इक्वल टू क्या ऑब्टेंड होगा बच्चों, टू। और यहाँ से four a plus b equals to constant three हो जाएगा, एक्स के कोएफिशिएंट एक्स के कोएफिशिएंट के इक्वल हो जाएगा और जो कांस्टेंट है वह कांस्टेंट के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग बी कितना ऑब्टेन कर लेंगे, four into two plus b equals to three. तो यहाँ से बी की जो वैल्यू ऑब्टेन होगा three minus eight equals to minus five, क्या ऑब्टेन हो जाएगा बच्चों, माइनस फाइव। तो ए की वैल्यू हमें ऑब्टेन हो गई, ए की वैल्यू जो ऑब्टेन हुआ वह two, a equals to two and b equals to क्या ऑब्टेन हुआ, minus five, b equals to क्या ऑब्टेन हुआ बच्चों, माइनस फाइव। तो ए और बी दोनों की वैल्यू हमें ऑब्टेंड होगी। अब क्या करेंगे हम लोग, जो Integration एज्यूम किए हैं इसी में ला करके ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे। फोर एक्स प्लस थ्री के प्लेस पे a into d d x of x square plus four x plus three plus b assume substitute करेंगे। किसके प्लेस पे बच्चों, फोर एक्स प्लस थ्री के प्लेस पे ये टोटल वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो यहाँ से हम लोग क्या ऑब्टेंड हो जाएगा, ए और बी की वैल्यू तो ऑब्टेंड हो चुके हैं हमें कंपेरिजन करके, पहले डिफ्रेंशिएट किए फिर कंपेरिजन करके ए और बी की वैल्यू ऑब्टेन किए। क्या किए बच्चों, ए और बी की वैल्यू ऑब्टेन किए। अब क्या करेंगे, अब हम लोग इसमें फोर एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ से हो जाएगा I one equals to, I one को क्या एज्यूम किए, integration, integration four x plus three के प्लेस पे a d d x of x square plus four x plus three और प्लस बी अपान, यहाँ से क्या है बच्चों, x square plus four x plus three, four x plus क्या है, थ्री है, इंटू डी एक्स।
अब डी एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, अलग अलग दोनों को डिवाइड कर लेते थे। Integration a into d d x of x square plus four x plus three d x का इसमें मल्टीप्लाई होगा plus b into d x upon यहाँ से बच जाएगा x square plus four x plus three, x square plus four x plus three. अब यह डी एक्स और डी एक्स कैंसिल हो जाएगा और इसे अलग अलग डिवाइड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा integration a d into x square plus four x plus three upon यहाँ से हो जाएगा x square four x plus three plus b को बाहर कर लेते हैं, integration डी एक्स अपान क्या हो जाएगा बच्चों, x square plus four x plus three, x square plus four x plus three. अब अगर हम लोग ध्यान से देखें तो डी इसको टी एज्यूम कर लें तो डी टी अपान टी हो जाएगा। क्या है बच्चों, अगर इस टोटल को टी एज्यूम कर लें इसको तो ये d t upon t log t हो जाएगा, तो इसका Integration हो जाएगा, ए बाहर कर लेते a log e x square plus four x plus three, four x plus three और प्लस बी को बाहर कर लेते इसका होल स्क्वायर बना लेते हैं। कैसे बच्चों, d x upon x square plus four x का कोएफिशिएंट, एक्स का कोएफिशिएंट फोर है, इसका हाफ करेंगे तो टू मिलेगा, टू का स्क्वायर करके एट कर लेते हैं, उसी को क्या करते हैं सब्सट्रैक्ट कर लेते हैं, और प्लस थ्री पहले से है, प्लस थ्री क्या है बच्चों पहले से प्रेजेंट है, तो यहाँ से हमें Integration जो ऑब्टेंड हो जाएगा इसको रहने देते हैं, इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करना था इक्वेशन फर्स्ट में, तो यहाँ से हमको क्या मिल जाएगा, इसके बाद a into log e x square plus four x plus three और प्लस बी, इसको लिखेंगे integration d x upon x, ऐसे लिखते हैं x plus two, x plus two का होल स्क्वायर और ये बच जाएगा माइनस फोर प्लस, यहाँ से लेकर एक्स ए प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस फोर और प्लस थ्री माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन स्क्वायर, इसको क्या लिखेंगे x square minus a square. इसका Integration क्या होता है बच्चों, इसको भी देख लेते हैं। तो फाइनली जब इसे इंटीग्रेट करेंगे तो क्या वैल्यू ऑब्टेंड होगी, यहाँ से मिलेगा ये किसका फॉर्मूला होगा, integration d x upon x square minus a square. Integration d x upon क्या हो जाएगा, x square minus a square. ये क्या होता है one upon two a log e x minus a upon x plus a plus c होता है। तो यहाँ से जब इंटीग्रेट करें तो I one equals to हो जाएगा ए, ए की वैल्यू कितना है बच्चों two, log e x square plus four x, x square plus four x plus three plus b की वैल्यू क्या सब्सटीट्यूट कर दें माइनस फाइव इसका Integration क्या होगा, वन अपान टू ए, तो वन अपान टू ए के प्लेस पे क्या है, वन लॉग ई, क्या लिखेंगे बच्चों, एक्स माइनस ए, एक्स के प्लेस पे एक्स प्लस टू है तो x plus two minus one upon यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक्स प्लस ए, तो क्या लिखेंगे, x plus two plus one plus c लिखेंगे यहाँ पे, तो two log e x square plus four x plus three, ये हो जाएगा minus five by two a log e क्या बच जाएगा बच्चों, x plus one upon x plus three plus c, यहाँ पर भी सी रहेगा। अब इस वैल्यू को ला करके यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं। क्या करते हैं बच्चों, जो लिमिट गिवन है उसमें सब्सटीट्यूट करते हैं। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट क्या लिखेंगे बच्चों, from equation first I equals to five integration one to two, one to two, इसको वन का जब Integration करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, वन का Integration एक्स हो जाएगा और इसका Integration हम लोग ऑब्टेन कर चुके हैं माइनस क्या है बच्चों, two log e x square plus four x plus three minus five by two log e x plus one upon x plus three. Limit कहाँ से कहाँ तक है बच्चों, वन टू टू, कहाँ से कहाँ तक है, वन टू टू। अब इसमें लिमिट सब्सटीट्यूट करते हैं और देखते हैं वैल्यू क्या ऑब्टेंड होती है। तो यहाँ से वैल्यू ऑब्टेंड हो जाएगी I equals to five, पहले अपर लिमिट सब्सटीट्यूट करते हैं, अपर लिमिट क्या बच्चों टू, तो टू माइनस ये कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस लॉग ई, यहाँ से लिखेंगे two square plus four into two plus three, minus से मल्टीप्लाई करें प्लस हो जाएगा five by two log e two plus one upon two plus three, ये अपर लिमिट है। क्या बच्चों, upper limit minus lower limit, lower limit में क्या सब्सटीट्यूट करेंगे वन, ये हो जाएगा one minus two log e, यहाँ पे बच जाएगा वन स्क्वायर प्लस फोर, तो ये one plus four plus three, ये वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और माइनस से मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus five by two log e, यहाँ पे वन सब्सटीट्यूट करेंगे तो one plus one upon one plus three, तो ये वैल्यू जो ऑब्टेन हो जाएगी फाइव, ये टू में से इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं वन को तो वन बच जाएगा, माइनस फोर फाइव और यहाँ पे क्या था बच्चों, यहाँ पे था टू, तो माइनस टू लॉग ई, यहाँ से बच जाएगा टू स्क्वायर, फोर हो जाएगा और एट, फोर और एट कितना होगा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन हो जाएगा, ये एट होगा, फोर टू द एट, एट और फोर ट्वेल्व थ्री फिफ्टीन, और यहाँ बच जाएगा plus five by two, five by two log e, इसे क्या लिखेंगे three by five minus one, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus two log e into eight हो जाएगा। क्या है बच्चों एट, के एट होगा, सब सम करेंगे तो ए माइनस करेंगे तो ये भी माइनस हो जाएगा, five by two log e, two by क्या लिखेंगे फोर, टू बाई फोर। तो इसको, इसको और इसको एक साथ कर लेते हैं, यहाँ पे टू होगा, two minus one, two minus one, one हो जाएगा। इसको और इसको एक साथ कर लेते थे, प्लस है, प्लस टू कॉमन कर लेंगे तो यहाँ बच जाएगा लॉग एट, ये माइनस लॉग फिफ्टीन। फिर इसको और इसको एक साथ कर लेते हैं तो ये प्लस है, plus five by two log e, three by five minus log e two by four, क्या है बच्चों टू बाई फोर हो जाएगा। जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे यहाँ से बच जाएगा फाइव, यहाँ से क्या बचे बच्चों फाइव, और ये जाएगा one plus two log e, ये बच जाएगा eight upon fifteen, eight upon fifteen plus five by two log e, log a minus log b, log a by b, तो three by five upon two by four. Finally हम लोग को क्या ऑब्टेन हो जाएगा five one plus two log e eight upon fifteen plus five by two log e three upon five into four upon two. अब इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। कौन सा बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन।
क्वेश्चन नंबर 17 क्या गिवन है, I equals to integration 0 to pi by 4 two sec square x plus x पे cube plus two into d x. Integrate करें क्या ऑब्टेन होगा, सेक स्क्वायर एक्स किसका Integration होता है, टेन एक्स का। सेक स्क्वायर एक्स का Integration क्या होगा, टेन एक्स प्लस एक्स पे क्यूब का एक्स पे four by four plus two का क्या होगा बच्चों, टू एक्स। लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, zero to pi by four, zero to pi by four. अब यहाँ से क्या करेंगे, अपर लिमिट सब्सटीट्यूट करते हैं पाई बाई फोर, तो two tan pi by four plus यहाँ पे pi by four power four by four plus two into pi by four minus lower limit. तो माइनस लोअर लिमिट करेंगे तो टेन जीरो जीरो हो जाएगा, एक्स पे फोर ए भी जीरो हो जाएगा और टू एक्स ये भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ से क्या वैल्यू ऑब्टेन हो जाएगा, two tan pi by four one हो जाएगा प्लस पाई पर फोर अपान फोर पर power four into four plus ये क्या हो जाएगा बच्चों, पाई बाई टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पाई बाई टू। चाहे तो इसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 18 क्या गिवन है, क्वेश्चन नंबर 18 गिवन है हमें, I equals to 0 to pi sine square x by two minus cos square x by two into d x. Sine square x by two minus cos square x by two into d x. यहाँ से sine square x by two minus cos square x by cos two A का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, cos two A equals to होता है cos square A minus sine square A. जो भी एंगल आएगा उसका हाफ हो जाएगा। यहाँ पे टू ए है तो एंगल क्या हो गया बच्चों, ए हो गया, लेकिन यहाँ पर तो sine square minus cos square है, तो क्या करते हैं यहाँ से माइनस कॉमन कर लेते हैं। जब माइनस कॉमन करेंगे तो zero to pi cos square plus हो जाएगा cos square x by two और साइन क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस हो जाएगा, sine square x by two into d x. यहाँ से क्या मिल जाएगा, minus zero to pi a cos x हुआ, कॉस एक्स इंटू क्या हो गया बच्चों, डी एक्स। तो यहाँ से कॉस एक्स का Integration हम लोग जानते हैं क्या आता है बच्चों, साइन एक्स जीरो से लेकर के पाई तक, तो माइनस इसको लिखेंगे sine pi minus sine zero, माइनस साइन पाई की वैल्यू भी जीरो, जीरो की वैल्यू भी जीरो इक्वल्स टू कितना आ जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 19 क्या गिवन है, क्वेश्चन नंबर 19 गिवन है बच्चों, I equals to integration six x plus three upon x square plus four into d x, x square plus four into d x. तो हम लोग पास दो मेथड है, या तो हम लोग six x plus three equals to substitute कर दे ए डी डी एक्स आप, इसका लिमिट गिवन है कहाँ से कहाँ तक बच्चों, zero to two, a into d d x of x square plus four और प्लस बी। या सेकेंड मेथड, जैसे एक्स स्क्वायर के साथ अगर एक्स भी दिया रहता, x square plus two x plus four ऐसे कुछ करके, एक्स स्क्वायर के साथ क्या गिवन रहता बच्चों, एक्स, तो ऐसे सब्स्टिट्यूशन करने में हम लोग को इजीली सोल्यूशन ऑब्टेंड हो जाता। अगर ये नहीं भी गिवन है तो भी हम लोग इसको सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, लेकिन उससे बेस्ट रहेगा हम लोग अलग-अलग डिवाइड कर देते हैं। तो जब भी यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट नहीं गिवन रहेगा तो अलग-अलग डिवाइड कर देंगे, इससे इजीली इस, इससे ऑब्टेंड हो जाएगा। ये थोड़ा प्रोसेस क्या हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा, लेकिन अलग-अलग डिवाइड कर देंगे तो शॉर्ट हो। लेकिन ये तब अलग-अलग डिवाइड करेंगे जब यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ एक्स गिवन ना हो। तो क्या करते हैं, अलग-अलग डिवाइड कर देते हैं। तो अलग-अलग डिवाइड करेंगे क्या मिलेगा बच्चों, जीरो टू टू, यहाँ पे मिल जाएगा six x upon x square plus four और प्लस थ्री अपान क्या लिखेंगे, x square plus four into d x. इसको हम लोग क्या एज्यूम कर लेते हैं, इसको अलग-अलग कर लेते हैं, zero to two six x upon x square plus four into d x और प्लस यहाँ पे थ्री बच जाएगा, x square plus two square into d x. इसमें हम लोग इसको टी वन एज्यूम कर लेते हैं, इसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला हो जाएगा, जीरो टू क्या है, टू है, तो यहाँ से जीरो टू सिक्स को बाहर कर लेते हैं, क्या करते हैं बच्चों, सिक्स बाहर कर लेते हैं, तो zero to two x d x upon x square plus four, x square plus four और प्लस यहाँ से क्या करेंगे बच्चों, यहाँ से हो जाएगा जीरो टू टू, थ्री को बाहर कर लेते हैं और ये फॉर्मूला बन जाएगा। क्या फॉर्मूला होगा, integration d x upon x square plus a square क्या होता है, one by a tan inverse x by a, one by a tan inverse x by a. तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे वन बाई ए, ए के प्लेस पे टू है और tan inverse x by two, और इस थ्री को पहले ही बाहर कर लेंगे। क्या करेंगे बच्चों, पहले इस थ्री को बाहर कर d x upon x square plus a square one by a, a के प्लेस पे टू है, tan inverse x by a zero to two. लेकिन इसको इंटीग्रेट करने के लिए इसको अलग से इंटीग्रेट कर लेते हैं इसको, I one equals to integration x upon x square plus four, x square plus four, तो यहाँ से हो जाएगा let x square plus four equals to t, तो two x d x equal to क्या आ जाएगा बच्चों, डी टी हो जाएगा। हेंस हम लोग इसको I one को लिख सकते हैं x d x, x d x के प्लेस पे क्या लिखे बच्चों, एक्स डी एक्स के स्थान पे डी टी बाई टू हो जाएगा, डी टी बाई क्या हो जाएगा टू अपान ए टोटल क्या है टी है, d t by two upon t. यहाँ से अगर ध्यान से देखें हम लोग two x d x equal to d t, तो यहाँ से जब I one लिखेंगे तो I one कितना आ जाएगा बच्चों, x d x, x d x के प्लेस पे क्या लिख दे डी टी बाई टू, और ये टोटल कितना एज्यूम किए एक्स स्क्वायर प्लस फोर को क्या एज्यूम किए टी अपान टी Integration, तो क्या हो जाएगा वन बाई टू बाहर हो जाएगा, d t upon t log e t हो जाएगा, क्या हो जाएगा बच्चों लॉग ई टी, और टी के प्लेस पे क्या सब्सटीट्यूट कर दे t equal to x square plus four, तो ये हो जाएगा one by two log e x square plus four, x square plus क्या हो जाएगा बच्चों फोर, तो ये हो जाएगा सिक्स, इसे लिखेंगे one by two log e x square plus four, और कहाँ से कहाँ तक इसे इंटीग्रेट करेंगे बच्चों जीरो टू टू, और प्लस थ्री अपान टू, यहाँ पे अपर लिमिट टू सब्सटीट्यूट कर देते हैं, tan inverse two by two और माइनस क्या आ जाएगा बच्चों जीरो रखें तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ये थ्री लॉग ई, ये बच जाएगा, अपर लिमिट रखें यहाँ पे, अपर लिमिट क्या आ जाएगा बच्चों, अपर लिमिट में आ जाएगा टू, तो टू स्क्वायर और plus four minus lower limit zero हो जाएगा, तो लॉग ई जीरो स्क्वायर और plus four plus three by two tan inverse a one, one की वैल्यू क्या आता है बच्चों pi by four, pi by क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। तो फाइनली यहाँ से वैल्यू हम लोग को ऑब्टेंड हो जाएगा थ्री लॉग ई, इसलिए फोर और फोर एट हो जाएगा, तो log a minus log b log eight by four, कैसे लॉग ए या एट माइनस लॉग फोर, तो लॉग एट बाई फोर और प्लस ए कितना हो जाएगा three pi by eight equals to three log two plus three pi by eight, three pi by क्या हो जाएगा बच्चों एट। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कौन सा बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या गिवन है, Question number twenty given है यहाँ से, I equals to zero to one x e to the power x plus sine pi x by four into क्या गिवन है बच्चों, d x. Zero to one, zero to one x e to the power x plus sine pi x by four into d x. तो I equals to जब यहाँ से हम लोग इसको इंटीग्रेट, इसमें आईलेट लगा देंगे, क्या करेंगे बच्चों, आईलेट। फर्स्ट फंक्शन को बाहर करेंगे, सेकेंड का integration minus d d x whole integration d d x of first function into second function का differentiation, sorry integration into d x minus sine, sine का Integration क्या होगा बच्चों, minus cos pi x by four, लेकिन एक्स का कोएफिशिएंट कितना है, पाई बाई फोर, तो पाई बाई फोर से क्या करना पड़ेगा बच्चों, डिवाइड करना पड़ेगा। पहले साइन का integration minus cos, again x का जो कोएफिशिएंट पाई बाई फोर है उससे डिवाइड कर देंगे, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, जीरो टू वन, लिमिट कहाँ से कहाँ तक है बच्चों, जीरो टू वन। तो ये एक्स हो जाएगा, e to the power x होगा माइनस Integration, ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा इंटू ई पर एक्स का Integration ई पर एक्स ही होगा माइनस ये फोर बाई पाई और कॉस पाई एक्स बाई क्या लिखेंगे, फोर, और कहाँ से कहाँ तक लिमिट है बच्चों, zero to one, zero to one. तो यहाँ से लिखेंगे x e to the power x minus, इसका जब Integration करेंगे अगेन ई पर एक्स ऑब्टेंड हो जाएगा, ई पर एक्स का, और ये minus four by pi cos pi x by four, limit कहाँ से कहाँ तक है बच्चों, zero to one. Upper limit substitute करते हैं इसमें, अपर लिमिट क्या है वन, तो one e to the power one minus e to the power one minus pi by four, four by pi, four by pi cos one substitute कर दें पाई बाई फोर, ये upper limit minus lower limit में क्या होगा जीरो, तो इसे जीरो बना दे, एक्स जीरो कर minus e to the power zero, next यहाँ पे जीरो करेंगे तो minus four by pi cos zero, क्योंकि एक्स जीरो रखेंगे तो पूरे कॉस जीरो हो जाएगा। इसको लिखेंगे ई माइनस ई, ये ई हो जाएगा माइनस ई होगा, और ये क्या होगा बच्चों minus four by pi cos pi by four, forty five degree कितना होता है one by root two, minus से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस, तो ये ई पर जीरो कितना होगा वन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस वन, ई पर जीरो क्या होगा बच्चों वन, और ये भी माइनस और minus plus four upon pi का जीरो कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ से जो वैल्यू होगा यह और यह कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा यहाँ से वन और ये माइनस फोर upon root two pi यह बच जाएगा और प्लस फोर बाई पाई ए बच जाएगा। फोर बाई क्या बच जाएगा बच्चों, पाई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या गिवन है, twenty one number question given है हमें। I equals to integration one to root three d x upon one plus x square. ये किसका फॉर्मूला है बच्चों, टेन इनवर्स एक्स का। टेन इनवर्स एक्स लिमिट क्या है, one two root three, upper limit tan inverse root three minus lower limit tan inverse one. Tan inverse root three, tan में कितने की वैल्यू होती है बच्चों, pi by three, sixty degree minus one किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई फोर। चाहे तो यहाँ से एलसीएम ले सकते हैं twelve, four pi minus three pi equals to pi by twelve. Pi by क्या हो जाएगा बच्चों, ट्वेल्व हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, डी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या गिवन है, twenty two number question given है यहाँ पे। I equals to, I equals to given है बच्चों integration zero to two pi by three, sorry two by three और डी एक्स अपान गिवन है four plus nine x square. Four plus क्या गिवन है, नाइन एक्स स्क्वायर। इसे हम लोग लिख सकते हैं zero to two pi by three d x upon four को टू स्क्वायर लिख दें, क्या लिख दें, टू स्क्वायर और प्लस नाइन एक्स को थ्री एक्स का होल स्क्वायर, थ्री एक्स का होल स्क्वायर तो लिखेंगे a square plus x square. तो integration d x upon a square plus x square कितना होता है, one by a tan inverse x by a, one by a tan inverse x by a. तो क्या लिखेंगे बच्चों, वन बाई ए, ए के प्लेस पे क्या है टू और tan inverse x by a, three x by two और टोटल में किससे डिवाइड कर देंगे, एक्स के कोएफिशिएंट से डिवाइड कर देंगे। लिमिट कहाँ से कहाँ तक, zero to two pi two by three. यहाँ पे क्या किया बच्चों, d x upon a square plus x square equal to one by a tan inverse x by a. तो इसे लिखेंगे वन बाई ए, ए के प्लेस पे क्या है two, tan inverse x by a, x by a और फिर जो एक्स का कोएफिशिएंट है थ्री उससे डिवाइड कर देंगे तो टू थ्री दे सिक्स हो जाएगा, one by six tan inverse, upper limit इसमें रखते हैं Two by sorry three by two, ये थ्री बाई टू यहाँ पे और एक्स के प्लेस पे क्या लिख दें, टू बाई थ्री माइनस ये जीरो रखेंगे तो जीरो कर देगा, zero, three three two two cut जाएगा, one by six tan inverse one, tan inverse one की वैल्यू क्या होती है बच्चों, one by six pi by four, तो ये हो जाएगा पाई बाई ट्वेंटी फोर हो जाएगा। कितना है बच्चों, ट्वेंटी फोर। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी।